हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आपके अपने चैनल में स्वागत है। तो फ्रेंड, आज का टॉपिक है उत्तर प्रदेश। तो फ्रेंड, आज के इसमें जितने भी क्वेश्चन हैं आपको सारे उत्तर प्रदेश से रिलेटेड मिलेंगे और ऐसे क्वेश्चन हैं जो काफ़ी बार कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछे जाते हैं उत्तर प्रदेश को लेके। तो फ्रेंड, हमारा पहला क्वेश्चन है, वीडियो को स्टार्ट करते हैं जल्दी जल्दी और ज़्यादा लंबा वीडियो हम नहीं बनाएंगे। तो हमारा जो पहला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? तो फ्रेंड, एक कई बार एग्जामों में पूछा गया है, तो इसका राइट आंसर है उत्तर प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री कौन है। तो पहला ऑप्शन है आदित्यनाथ योगी, दूसरा है गोविंद बल्लभ पंत पंडित, और दूसरा है मुलायम सिंह यादव, और चौथा है अखिलेश यादव। तो इसका राइट आंसर है जो बी वाला सही है, गोविंद बल बल्लभ। तो इसका राइट आंसर है। तो चलते अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। उत्तर प्रदेश में उत्तर प्रदेश में चकबंदी लागू की गई। उत्तर प्रदेश में चकबंदी को कब लॉगिन लागू किया गया? ठीक, लॉगिन हो गया, सॉरी फ्रेंड। उत्तर प्रदेश में चकबंदी को कब लागू किया गया? तो पहला ऑप्शन 1950 में, और दूसरा ऑप्शन है 1945 में, और तीसरा है उन्नीस सौ चौवन में, और चौथा है 1960 में। तो इसका राइट आंसर है उन्नीस सौ चौवन वाला। उन्नीस सौ चौवन में उत्तर प्रदेश में चकबंदी को लागू किया गया था। तो ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि आप लेखपाल का पेपर देते हो तो ये पूछा जाता है कि उत्तर प्रदेश में चकबंदी को कब लागू किया गया था। ये लेखपाल में या एसएससी के एग्जामों में काफ़ी पूछा जाता है। तो फ्रेंड, चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। उत्तर प्रदेश की प्रमुख फसल क्या है? पहला ऑप्शन गेहूं, दूसरा मक्का, तीसरा जौ और चौथा है चना। तो इसका राइट आंसर है पहला वाला गेहूं। उत्तर प्रदेश का प्रमुख फसल गेहूं है, ये राइट आंसर है। तो चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। उत्तर प्रदेश में कितने प्रकार की ऋतु होती हैं? उत्तर प्रदेश में कितनी प्रकार की ऋतु होती हैं? आपको किसी भी क्वेश्चन का आंसर आ रहा है तो आप कमेंट कर सकते हो। जब तक हम ऑप्शन को वन टू थ्री करके बोलते तब तक आप कमेंट कर सकते हो। तो हमारा पहला ऑप्शन है दूसरा, और दूसरा ऑप्शन है तीसरा, और तीसरा ऑप्शन है चौथा, और चौथा ऑप्शन है पांचवा। तो इसका राइट आंसर है तीन प्रकार की ऋतुएं उत्तर प्रदेश में पाई जाती हैं। उत्तर प्रदेश में तीन प्रकार की ऋतुएं पाई जाती हैं। तो चलते अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। उत्तर प्रदेश भारत के क्षेत्रफल का कितना कितना प्रतिशत है लगभग? तो पहला ऑप्शन है six point three three percent और दूसरा है seven point three three percent और तीसरा है eight point three three percent और चौथा है nine point three three percent. तो इसका राइट आंसर है फ्रेंड बी वाला, बी वाला friend seven point three three percent Uttar Pradesh Bharat के क्षेत्रफल का लगभग भाग है। भारत के क्षेत्रफल में उत्तर प्रदेश seven point three three percent लगभग में है। तो चलते अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। पश्चिम में कौन सी नदी काफ़ी हद तक प्रवेश की सीमा निर्धारित करती है? पश्चिम में कौन सी नदी काफ़ी हद तक प्रदेश की सीमा निर्धारित करती है? तो पहला है चंबल, दूसरा है कैन, तीसरा है गंगा और चौथा है यमुना। तो इसका राइट आंसर है डी वाला फ्रेंड, यमुना नदी पश्चिम में काफ़ी हद तक प्रवेश प्रदेश की सीमा को निर्धारित करती है। ठीक, जो बॉर्डर से सट के जो नदी बहती है, इसका कहने का मतलब है काफ़ी हद तक प्रदेश की सीमा। तो जैसे मध्य प्रदेश उत्तर प्रदेश की सीमा के सट के जो नदी काफ़ी सट के बहती है, जैसे उत्तर प्रदेश और बिहार में जो नदी सट के बहती है, तो उससे हम इसका एक कर सकते हैं काफ़ी हद तक प्रवेश सीमा से निर्धारित करके बहती करती है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। उत्तर प्रदेश राज्य में विद्युत उत्पादन का मुख्य स्रोत क्या है? जैसे इस, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड, आप जेई का एग्जाम देते हो तो इसमें पूछा जाता है उत्तर प्रदेश में विद्युत उत्पादन का मुख्य स्रोत क्या है? पहला है कोयला, दूसरा पेट्रोलियम, तीसरा, तीसरा है प्राकृतिक गैस और चौथा है परमाणु ऊर्जा। तो इसका राइट आंसर जो है ए वाला, कोयला। उत्तर प्रदेश राज्य में विद्युत उत्पादन का मुख्य स्रोत कोयला है। तो चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। उत्तर प्रदेश में प्रति व्यक्ति विद्युत उपयोग उपभोग कितना यूनिट है? पहला एक सौ बावन यूनिट और दूसरा एक सौ छिहत्तर यूनिट और तीसरा एक सौ बयासी यूनिट और चौथा एक सौ सत्तानवे यूनिट। तो इसका राइट आंसर है सी वाला, एक सौ बयासी यूनिट प्रति व्यक्ति विद्युत उपभोग यूनिट है। तो चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है फ्रेंड, आप जेईई का एग्जाम देते हो तो। तो चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, परीक्षा ताप विद्युत विद्युत केंद्र उत्तर प्रदेश के किस नगर के निकट स्थापित है? परीक्षा ताप विद्युत केंद्र उत्तर प्रदेश के किस नगर के निकट स्थापित हो? तो पहला ऑप्शन मेरठ, दूसरा आगरा, तीसरा कानपुर, चौथा है झांसी। तो इसका राइट आंसर है झांसी। झांसी के निकटतम विद, ता, ताप विद्युत केंद्र स्थापित है। तो चलते हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। उत्तर प्रदेश भाषा संस्थान का गठन किस वर्ष किया गया? उत्तर प्रदेश भाषा संस्थान का गठन किस वर्ष किया गया? तो पहला ऑप्शन है उन्नीस सौ चौरानवे और दूसरा उन्नीस सौ छियानवे और तीसरा ऑप्शन उन्नीस सौ निन्यानवे और चौथा है दो हज़ार एक में। तो इसका राइट आंसर है पहला वाला, उन्नीस सौ चौरानवे उत्तर प्रदेश भाषा संस्थान का गठन किया गया। तो चलते हैं, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है, I S P C S एग्जामों में पूछा जाता है। आप जिस स्टेट से बिलोंग करते हो इस स्टेट की भाषा का संस्था गठन किस वर्ष में हुआ, ये क्वेश्चन पूछा जाता है। इंटरव्यू में भी ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। उत्तर प्रदेश हिंदी भाषा निधि स्थान की स्थापना किस वर्ष की गई? उत्तर प्रदेश हिंदी भाषा निधि संस्थान की स्थापना किस वर्ष की गई? तो पहला है 1980 में और दूसरा है 1982 में और तीसरा 1985 में और चौथा है 1988 में। तो इसका राइट आंसर है बी वाला, उन्नीस सौ बयासी ईस्वी में उत्तर प्रदेश में हिंदी भाषा निधि संस्थान की स्थापना की गई। तो चलते अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। उत्तर प्रदेश में मुख्यमंत्री पर सबसे अधिक समय तक रहने वाले व्यक्ति का नाम बताइए। तो फ्रेंड इसमें व्यक्ति पूछा गया है, इस बात का आप ध्यान दीजिएगा, व्यक्ति पूछा गया है, ठीक ना, इसमें व्यक्ति पूछा गया है। इसमें आप एक बात ध्यान दीजिए, आप gk क्वेश्चन को, gk के क्वेश्चन को आप करते हो तो आप कंफ्यूज हो सकते हो कि उत्तर प्रदेश में मुख्यमंत्री पद पर सबसे अधिक समय तक रहने वाले व्यक्ति, यहाँ पे महिला नहीं पूछा गया, व्यक्ति का नाम बताइए। तो पहला ऑप्शन है गोविंद बल्लभ वल्लभ भाई पटेल और दूसरा है श्री नारायण दत्त तिवारी और चौ तीसरा है चौधरी चरण सिंह और चौथा है हेमवती नंदन। तो इसका राइट आंसर है ए वाला, ए वाला गोविंद गोविंद वल्लभ भाई पंडित वल्लभ पंडित थे। तो ये राइट आंसर है। तो चलते अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारे एक और एक वीडियो आएगा जिसमें आपको उत्तर प्रदेश की सारी डिटेल्स दी जाएंगी। तो चलते अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। उत्तर प्रदेश के राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? उत्तर प्रदेश के राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? तो पहला ऑप्शन प्रधानमंत्री, दूसरा है गृह मंत्री, तीसरा है मुख्यमंत्री और चौथा है राष्ट्रपति। तो इसका राइट आंसर है राष्ट्रपति उत्तर प्रदेश के राज्यपाल की नियुक्ति करता है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। उत्तर प्रदेश मुख्यमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? उत्तर प्रदेश में मुख्यमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? तो इसका राइट आंसर है, पहला ऑप्शन सुन लीजिए राइट आंसर, तब तक आप कमेंट कर सकते हो। पहला ऑप्शन है प्रधानमंत्री, दूसरा है सांसद और संसद, और तीसरा है मुख्य न्यायाधीश, और चौथा है राज्यपाल। तो इसका राइट आंसर है डी वाला, राज्यपाल उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री की नियुक्ति करता है। ठीक, डी वाला ऑप्शन जो है ये सही है। तो चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। उत्तर प्रदेश में स्थित अयोध्या नगर नगर किस नदी के किनारे पर बसा है? उत्तर प्रदेश में स्थित अयोध्या नगर किस नदी के किनारे बसा हुआ है? पहला ऑप्शन सरयू, और जिसे हम सरजू नदी भी कहते हैं, सरयू इसमें लिखा हुआ है, इसका राइट नाम है। और दूसरा ऑप्शन है गंगा, तीसरा यमुना और चौथा है गोमती। तो इसका राइट आंसर है, आप तो जान ही गए होंगे इसका राइट आंसर कौन सा है। तो इसका राइट आंसर है ए वाला, उत्तर प्रदेश में स्थित अयोध्या नगरी, जिसे हम राम जी का भी नगरी कहते हैं, ये सरजू नदी के किनारे अयोध्या नगरी बसा हुआ है, जिसमें राम जी समाधि भी लिए थे। तो बहुत से लोग इसे जानते भी हैं। इसको फिर भी मैंने रखा है क्योंकि बहुत ही जगह कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछा गया है किस नदी के किनारे बसा हुआ है। तो फ्रेंड यहाँ पे हमारा वीडियो ख़त्म होता है। तो आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि वीडियो में आपको कैसा लगा। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कमेंट शेयर करें और इसमें कोई भी गलती हो तो आप कमेंट करके हमें बता सकते हैं। अगले वीडियो में फिर से हम इससे भी अच्छा बनाने की पूरी कोशिश करेंगे और आपको अच्छे से एक्सप्लेन करने की कोशिश करेंगे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।